जो गैस मेरी सुनिता सावु चैडल में आपका स्वागत है आप सबको जैसे अराम आज हम बनाने वाले हैं बिल्कूल ही सीम्पल से बल्णने वाली राइस तो चलिए जो बहुत ही कम टम में बन जाती है और इसे बनाने के लिए बहुत ही दीचाल या बिल्कूल से है या बनाते हैं in now к ground Yeah, हमने पानी गरब करने के लिए रख दिया है लिए गरम देख्षांब लिए है या में कानद भी यंख लिया है अब हम एक बार इसे चला लेना है बार बार नहीं चलाना है जिससे चामल तूट सकती है देखिए हमारी चामल अच्छी तरह से पक रही है हम एक एक करके गरम मसाला को पुरी तरह से लिकाल दे रहे हैं तो हमारी चामल पुरी तरह से खिली के लिए पख गई है अब हम इंडेक्शन को आफ करते है कि देखिए हमने अपने चामल कमाड पुरी के लिखाव दिया है है हेलो गाइस तो हमने कड़ाई गरम करके ओल डाल दिया है और अब हम इसमें डालेंगे जीरा और थोड़ा से वे यह हम वह सेमल खाने का बननी यह तो लगता है कि कुछ लएक बना लगर रहे और होती फटा फटा वनाले और कम आउमेही ए फिसीलिए हमने बहुत ही सिंपल बन्ने वालिवाली राईस बना रहे हूं तो देखते हैं हमारा ओँ गरम हुआ कि नग हमारा ओए जरब हो चुकत है अब इसमें हम डालते हैं जीरा अब इसमें डालते हैं थोड़ा से हजी पेवल तो इसमें हम डालते हैं स्वाद अगुशा नमक यह चलिए अब हम डालते हैं तो देखिए हमने पूरी तरफ इसे मिक्स कर रखा है हम इसे ज्यादा नहीं चलाएंगे तो देखिए तो आपको कैसी लगी हैं कि अधिकतर आप मेरे जितना भी मेरे स्पी बनाते उसमें मिर्श को प्योग नहीं करते हूं आप चाहे तो आप डाल भी सकते हैं हम नहीं डाला है तो कैसे लगी मेरे चैनल सुनीता सहुझी अच्छा लगए तो लाइक किजिए सब्सक्राइब किजए झाल झाल